Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR CLASSES। आज स्टार्ट करेंगे हम Class-8 Chemistry का chapter Element compound and Mixture। अब ये Element compound and Mixture, इन तीनों के बारे में आप लोग क्लास 6 में सेवेंथ में पढ़ चुके हो और ये जो चैप्टर आपका है काफ़ी बड़ा चैप्टर दिया गया है और सब मर्ज करके दिया गया है, ठीक है, सब कुछ मिला कर दे रखा है। तो हम इस चैप्टर को टू पार्ट में कंप्लीट करेंगे, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। पार्ट 1 में Element और compound को कंप्लीट करेंगे और नेक्स्ट पार्ट में इसके Mixture के separation को कंप्लीट करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। What is pure substance? अब प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं? तो ऐसे सब्सटेंस जो सिमिलर काइंड, सिमिलर टाइप के सारे पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं उसे हम कहते हैं प्योर सब्सटेंस। जैसे हमारे पास वाटर है, बिल्कुल जो डिस्टिल वाटर जो लैब में रखा होता है वो वाटर है, ठीक, उसमें क्या है, जितने भी मॉलिक्यूल्स आपको मिलेंगे सब एच टू ओ के मिलेंगे, ठीक है, यानी वाटर के ही मॉलिक्यूल मिलेंगे, इसलिए इसको हम प्योर वाटर कहेंगे या प्योर सब्सटेंस कहेंगे। ऑक्सीजन सिलेंडर में ऑक्सीजन गैस के ही जितने पार्टिकल सारे होंगे ऑक्सीजन गैस के ही होंगे, अदर कोई पार्टिकल नहीं होगा, इसलिए इसको हम प्योर सब्सटेंस बोलेंगे, ठीक है। ऐसे ही मेटल में, मेटल में आप देखोगे जितने भी सब्सटेंस, जितने भी इसमें मॉलिक्यूल होंगे सब कॉपर, यहाँ पे कॉपर मेटल रखा है तो सब कॉपर के पार्टिकल होंगे। अगर आयरन मेटल होता सारे आयरन के पार्टिकल होते, गोल्ड होता तो सारे गोल्ड के पार्टिकल होते। अगर प्योर है तो उसमें कुछ मिलावट है तो फिर वो प्योर सब्सटेंस नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया प्योर सब्सटेंस। अब देखो मैटर को अगर हम मेजरली डिवाइड करें तो टू मेन डिवीज़न है इसके, ठीक है। एक होता है लिविंग और दूसरा होता है नॉन लिविंग, ठीक है। दुनिया में देखो आप तो मैटर क्या क्या है, या तो लिविंग स्टेज में है या नॉन लिविंग में है। तो लिविंग के बारे में तो हम लोग को बायोलॉजी में पढ़ना है, यहाँ पे हम नॉन लिविंग के बारे में बात करेंगे। तो नॉन लिविंग को अगेन डिवाइड किया गया है प्योर सब्सटेंस के फॉर्म में और Mixture के फॉर्म में, ठीक है। जो प्योर सब्सटेंस है वो टू टाइप के हो सकते हैं, या तो वो Element होगा या तो वो compound होगा, ठीक। Mixture भी टू टाइप के हो सकते हैं, या तो Mixture होगा होमोजेनस और या तो होगा हेट्रोजेनस, ठीक है। तो दोनों के दो दो डिवीज़न हो गया। एक एक करके हम सबको देखते हैं कि कैसे बने होते हैं, क्यों इसे इस नाम से जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Element की। तो Element क्या है, एकदम प्योर सब्सटेंस है। यहाँ पर सिर्फ एक ही काइंड के एटम प्रेजेंट होते हैं, यानी कि कोई भी Element फॉर्म होता है, चाहे वो ऑक्सीजन हो चाहे हाइड्रोजन हो, जितने भी Element होते हैं वो सेम टाइप के एटम से मिलकर बने होते हैं, ठीक है, और ना ही ये कभी ब्रेक हो सकते हैं, ना ही ये फ्रीली एग्जिस्ट कर सकते हैं। मतलब जैसे ऑक्सीजन गैस है, ठीक है, तो ऑक्सीजन के पास सेम टाइप के ऑक्सीजन के ही दो एटम प्रेजेंट हैं, ठीक है। अब यहाँ पर सेम टाइप के दोनों आइटम प्रेजेंट हैं, इसलिए हम कहेंगे इसको Element, ठीक है। अब इस ऑक्सीजन के दोनों ऑक्सीजन एटम को हम ब्रेक नहीं कर सकते, तोड़ के हटा नहीं सकते हैं फिजिकली, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो एटम है ये फ्रीली एग्जिस्ट नहीं कर सकते, इनको कोई ना कोई साथ में रहने के लिए चाहिए। तो ऑक्सीजन टू सिमिलर टाइप के एटम से मिलके बना होता है, इसलिए इसको हम Element कहेंगे। ऐसे ही हाइड्रोजन भी ले लो आप, तो हाइड्रोजन में भी टू सिमिलर टाइप के एटम प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं Element, ठीक है। अब एलिमेंट्स जो हैं टोटल दुनिया में बहुत सारे Element प्रेजेंट हैं, बट जो डिस्कवर हुए हैं टोटल 118 Element डिस्कवर किए गए हैं, उनमें से 92 Element ऐसे हैं जो कि नेचुरल हैं, ठीक है, लाइक रॉक में, सॉइल में, एयर में, सब जगह प्रेजेंट है, आपको वाटर में प्रेजेंट मिलेंगे, ठीक। लेकिन कुछ Element ऐसे भी हैं जो आर्टिफिशियल हैं, यानी कि 26 अप्रॉक्स Element ऐसे हैं जो आर्टिफिशियल बनाए गए हैं, ठीक है, मैनुअली फॉर्म किए गए हैं। तो ये टोटल 118 Element है और इनको मेंडलीफ सर ने एक टेबल के फॉर्म में दे दिया था। आप लोगों ने सुना होगा एट पीरियोडिक टेबल, तो वो मेंडलीफ एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने इन सारे Element को उनके मास के अकॉर्डिंग बढ़ते हुए सीरीज़ में लगाकर दे दिया था, जो कि आज तक हमारे लिए बहुत ही ईजी बना देता है स्टडी को, ठीक है। अब कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Element, Element के क्या-क्या कैरेक्टर्स होते हैं, क्या, कैसे हम किसी चीज़ को हम Element कहते हैं, ठीक। तो Element हमेशा होमोजेनस नेचर का होता है, ठीक है। अब जैसे ऑक्सीजन गैस है, पूरी पूरी ऑक्सीजन गैस को जब आप देखोगे ऐसे तो नहीं दिखेगी, लेकिन अगर आप उसको देखना चाहो तो उसके सारे पार्टिकल कैसे हैं, सारे एक ही तरह के पार्टिकल हैं, ठीक है, और सारे एक ही जैसे एटम के मिलके बने हुए हैं, ठीक। तो आपको कहीं भी उसमें अदर पार्टिकल घूमता हुआ नहीं दिखाई देगा, इसलिए इसको हम कहेंगे होमोजेनस, ठीक है। कैन नॉट ब्रेक, आप उसको ऑक्सीजन गैस है तो उनमें से दोनों ऑक्सीजन एटम को ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हो, ठीक है, या फिर किसी भी Element को, ऑक्सीजन हो, नाइट्रोजन हो, हाइड्रोजन हो, कोई भी Element हो, उसके आप एटम को तोड़ नहीं सकते हो, अलग-अलग नहीं कर सकते हो, ठीक है। इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बिल्कुल फिक्स होता है, ठीक है, ये बढ़ घट नहीं सकता है, मतलब कभी बढ़ गया कभी घट गया तो ऐसा नहीं हो सकता का फिर बिल्कुल फिक्स मेल्टिंग पॉइंट होगा और बॉइलिंग पॉइंट होगा हर एक Element के लिए।
ठीक है। अब इनकी डेफिनेट प्रॉपर्टीज़ भी होती है, मतलब कुछ फिक्स प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो किसी भी Element में अलग-अलग होती है। जैसे ऑक्सीजन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होगी उसकी अलग होगी, हाइड्रोजन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होगी उनकी अलग होगी, ठीक, नाइट्रोजन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होगी वो अलग होगी। मतलब हर एक Element की डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ आपको दिखाई देंगी, ठीक है। अब जैसे हम ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है, फिर एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है, तो इन दोनों की प्रॉपर्टी तो सेम होगी, लेकिन नाइट्रोजन की प्रॉपर्टी से डिफरेंट होगी। समझ में आ गया। Each element represent represented by symbol, ठीक है। हर एक Element को एक सिंबल के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। Element can react chemically, reaction जो करते हैं ये केमिकली रिएक्ट करते हैं और compound फॉर्म करते हैं, ठीक है। अभी इसी के आगे हम लोग compound भी पढ़ेंगे, ठीक। तो अब हम समझ गए प्रॉपर्टीज़ यानी कैरेक्टरिस्टिक नेचर कैसा होता है Element का। होमोजेनस होता है, इनके जो एटम्स हैं उसको ब्रेक नहीं कर सकते, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बिल्कुल फिक्स होता है, डेफिनेट प्रॉपर्टी होती है हर एक Element की, है ना, उनका एक सिंबल होता है हर एक Element का। ये लोग केमिकली रिएक्ट करके बनाते हैं क्या, compound. ओके, तो ये हो गया Element. अब क्लासिफिकेशन ऑफ Element, Element को फोर टाइप से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब जो जितने भी Element है टोटल, उनमें अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ हैं। तो कुछ ऐसे भी थे Element जो थोड़ी-थोड़ी सिमिलर प्रॉपर्टी रखते हैं, ठीक है, उनको मेटल का नाम दे दिया गया, ठीक। कुछ अदर सिमिलर प्रॉपर्टी रखते हैं उनको नॉन मेटल का नाम दे दिया गया। कहने का मतलब है इन एलिमेंट्स में कुछ को मेटल कहा गया है, कुछ एलिमेंट्स को नॉन मेटल कहा गया है, कुछ को मेटलॉइड कहा गया है, कुछ को नोबेल गैसेस कहा गया है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हम सब चीज़ों को, सारे प्रॉपर्टीज़ को देखेंगे। मेटल क्या है, तो मेटल बेटा आप सब जानते होंगे, जब आयरन देखते हो, गोल्ड देखते हो, सिल्वर देखते हो, कॉपर देखते हो, ये सारे क्या है, मेटल हैं, हैं। अब मेटल में कुछ अपनी प्रॉपर्टी होती है, एक फिक्स प्रॉपर्टी होती है। जैसे कि मेटल हमेशा कैसा होता है, मेलिएबल होता है, ठीक है। मेलिएबल मतलब कि उसको पीट पीट के आप एक शीट का फॉर्म दे सकते हो, ठीक। जैसे एल्युमिनियम फॉइल देखते हो तो वो क्या है, पीट के उसको शीट का फॉर्म दिया गया है, ठीक है। तो मेटल में ही ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी क्वालिटी होती है जिससे आप उसको शीट का फॉर्म दे सकते हो। नॉन मेटल है कोई, जैसे कोयला है, एक नॉन मेटल है, उसको आप ब्रेक पीटोगे तो वो टूट जाएगा, पाउडर फॉर्म में हो जाएगा, ठीक। लेकिन आप किसी मेटल को जब पीटोगे तो वो मेलिएबल नेचर का होता है, इस वजह से वो शीट का फॉर्म ले लेगा।
ओके, दूसरी चीज़ लस्चर होता है उसमें। किसी भी मेटल को देखोगे एक उसका मेटलिक शाइन होता है, किसी भी मेटल को देखोगे आप, ठीक है, पुराना हो गया, बहुत दिन से पड़ा है, कुछ इसने ऑक्सीजन से रिएक्ट कर लिया है तो इस वजह से थोड़ा गंदा हो गया होगा, लेकिन आप हल्का सा उसको स्क्रैच करोगे तो वो बिल्कुल लस्चर दिखाई देगा, एकदम एक अलग मेटलिक शाइन दिखाई देगी उसमें, ठीक है। तो उसके इस नेचर को हम कहते हैं लस्चरस, ठीक है। अब इसमें कंडक्टिविटी पाई जाती है, ठीक है, तीसरी मेन बात कंडक्टिविटी मतलब कि आप इलेक्ट्रिसिटी उसमें पास करा सकते हो, कंडक्ट करा सकते हो, ठीक, हीट उसमें कंडक्ट करा सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी पास करा देते हो तभी उसकी वायर बनती है। आप वायर के अंदर का जो मेटल होता है वो निकाल के देखो, वो एक मेटल ही होता है, या तो कॉपर होता है या तो फिर सिल्वर होता है। क्यों? क्योंकि कॉपर और सिल्वर एक ऐसे मेटल है जो सबसे अच्छी कंडक्टिविटी रखते हैं, मतलब बहुत अच्छे से हीट को और बहुत अच्छे से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं, ठीक है। तो इनका ये नेचर कंडक्टिविटी कहलाता है, ठीक है। अब सोनरस होते हैं, सोनरस का मतलब क्या होता है कि एक अलग आवाज़ देते हैं। आप भगवान की घंटी बजाते हो तो उसमें जो एक इको आती है उसको कहते हैं, उसके जो साउंड प्रोड्यूस होता है उससे कहते हैं हम सोनरस, ठीक। तो सोनरस साउंड एक आपको मेटलिक साउंड ही सुनाई देगा, ठीक है, जो मेटल से ही निकलेगा, अदर किसी भी सब्सटेंस से नहीं निकलने वाला, ठीक है। आप वुड में, वुड का है कोई चीज़, उसको आप टैप टैप करके देखो तो उसमें अलग साउंड होगा, और अगर आप दो मेटल को ऐसे लड़ा कर देखोगे तो उसमें अलग साउंड प्रोड्यूस होगा, तो इसको कहते हैं सोनरस साउंड, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है डक्टिलिटी, मतलब डक्टाइल होते हैं मेटल। डक्टाइल का मतलब ये है कि आप किसी भी मेटल को पकड़ के उसको खींचोगे तो वो तार का फॉर्म ले लेगा, ठीक है, एक वायर फॉर्म में आप कन्वर्ट कर सकते हो खींच के उसको, ठीक है। तो मेटल ही एक ऐसा Element है जिसका आप तार की तरह फॉर्म कर सकते हो उसको, मतलब खींच के उसका तब वायर बना सकते हो, ठीक है। इसकी इस प्रॉपर्टी को कहते हैं डक्टिलिटी या डक्टाइल, ठीक। तो ये प्रॉपर्टी भी एक्सक्लूसिवली मेटल में होती है, ठीक है। एक मैकेनिकल स्ट्रेंथ पाई जाती है, मैकेनिकल एक हार्डनेस होती है मेटल में, ठीक है, जो आपको किसी भी चीज़ में नहीं मिलेगी, ठीक है। अब इसके कुछ एक्सेप्शन भी हैं, आप लोग सेवेंथ क्लास की जो बुक होगी आपकी उसमें देखना मेटल के भी कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कंडक्टिविटी है तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कंडक्टिविटी पास नहीं होती है, जैसे जिंक है, सोडियम है, ठीक, उसमें नहीं पास होती है, सोनरस नहीं होता है वो सोडियम आपका, सोडियम पोटेशियम दोनों ही, मेलिएबल नेचर का भी नहीं होता है, लस्चर भी नहीं होता है, और मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी नहीं होती है उसमें, डक्टाइल भी नहीं होता है, ठीक है। इसी तरह आपको नॉन मेटल में भी कुछ आपको इस एक्सेप्शनल केसेस मिल जाएंगे, ठीक है। अब हम आपको बता दें टोटल इन प्रॉपर्टी के जो मेटल है टोटल वो 93 है, ठीक है, यानी कि सारे Element में से सबसे ज़्यादा Element मेटल के ही है, ठीक है। अब नॉन मेटल, तो नॉन मेटल थोड़े कम नंबर में है, केवल 18 ही टोटल नॉन मेटल हैं जिनमें कुछ स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है जो मेटल से बिल्कुल डिफरेंट होती है। जैसे कि मेटल में पुअर, सॉरी नॉन मेटल में पुअर कंडक्टिविटी होती है, ठीक है। आप रबर लोगे, आप कोयला ले लोगे, आप वुड ले लोगे, या फिर कोई भी आ, मतलब कोई भी प्लास्टिक ले लोगे तो आपको उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास होते हुए नहीं दिखेगी, इलेक्ट्रिसिटी उसमें नहीं पास होगी, ना ही आपका हीट उसमें जल्दी से रन करेगा, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं पुअर कंडक्टिविटी, ठीक है। नॉन सोनरस होता है, यानी आपको उसमें किसी तरह का मेटलिक साउंड नहीं सुनाई देगा, ठीक। नॉन मैलिएबल होता है, अगर आप इसको पीटोगे तो ये या तो फिर पाउडर फॉर्म ले लेगा या तो फिर बिल्कुल क्रैक हो जाएगा, ठीक, एक शीट का फॉर्म नहीं देगा आपको। नॉन लस्ट्रस, वो शाइन नहीं दिखेगा आपको जो एक मेटल में होता है, ठीक है, इसलिए नॉन लस्ट्रस होता है। इसमें भी देखो एक एक्सेप्शन है, जैसे ग्रेनाइट, ग्रेनाइट जो होता है नॉन, वो लस्ट्रस होता है, ठीक है। ग्रेनाइट वही है जो आप लोग पेंसिल की लाइट देखते हो उसमें ग्रेनाइट होता है, इसलिए वो थोड़ी शाइनिंग होती है, हम्म, ग्रे कलर की। ब्रिटल नेचर का होता है। नॉन मेटल जितना है ब्रिटल नेचर मतलब कि आप उसको तोड़ोगे तो वो चकनाचूर हो जाएगा, ठीक है, इसलिए ब्रिटल नेचर का होता है। लेकिन मेटल में एक एक्सेप्शन है जिंक, वो ब्रिटल नेचर का होता है, ठीक है। अब नॉन डक्टाइल होते हैं, आप मेटल को खींच के तो तार बना सकते हो लेकिन नॉन मेटल को खींच के तार नहीं बना सकते हो, ठीक है, इसलिए नॉन डक्टाइल होता है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। तो नॉन मेटल कौन कौन से हैं? हाइड्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, सल्फर है, क्लोरीन है, ये सब नॉन मेटल में आते हैं, ठीक है। आपको नॉन मेटल जितने मिलेंगे आपको गैसियस स्टेट में मिल जाएंगे, सॉलिड स्टेट में मिल जाएंगे, लिक्विड स्टेट में मिल जाएंगे, ठीक। लेकिन नॉन मेटल आपको ज़्यादातर आपको ज़्यादातर वो सॉलिड स्टेट में ही मिलेंगे। जैसे मर्क्यूरी है, मर्क्यूरी आपको लिक्विड स्टेट में मिल जाएगा, वो भी रूम टेम्परेचर पे, लेकिन ज़्यादातर सॉलिड आपको सॉलिड ही मिलेंगे मेटल, ओके। तो ये दोनों चीज़ें हो गई। अब मेटलॉइड क्या होते हैं? तो मेटलॉइड एक ऐसे Element होते हैं जिनकी कुछ प्रॉपर्टी तो मेटल से मिलती है और कुछ प्रॉपर्टी मिलती है नॉन मेटल से, इसीलिए इनको मेटलॉइड में रखे गए हैं, ठीक है। जैसे कि सिलिकॉन है, बोरॉन है, जर्मेनियम है, एंटीमनी है, आर्सेन आर्सेनिक है। तो ये आप देखो कुछ चीज़ों की इमेज दे रखी है, सिलिकॉन की, बोरॉन की, जर्मेनियम की और एंटीमनी की, ठीक है। तो ये लोग कैसे, ये लोग क्या है, मेटलॉइड हैं। इनका कुछ नेचर मेटल से मिलता है, कुछ नॉन मेटल से, ठीक। अब इनर्ट गैसेस क्या होती है? इनर्ट गैसेस को हम नोबल गैसेस भी कहते हैं, ठीक है। सिक्स क्लास में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि नोबल गैसेस क्या हैं। तो ऐसी गैसेस जो बिल्कुल इनर्ट फॉर्म में, मतलब कि कोई एक्टिविटी नहीं शो करती हैं, किसी भी दूसरे Element के साथ कोई रिएक्शन नहीं दिखाती हैं, उन उस तरह की गैसेस को कहते हैं इनर्ट गैसेस या फिर नोबल गैसेस। ठीक, तो टोटल ये सिक्स होती हैं नोबल गैसेस, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सिक्स हैं। और ये लोग जो है अलग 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 वर्क में यूज़ होती है। इसके यूजेस आप लोग सेवेंथ क्लास में देखे होंगे। और बेसिकली हम बताना चाहेंगे आपको ये फ्लोरेसेंट लाइटनिंग के फॉर्म में यूज़ की जाती है। मतलब आपको इसके अंदर जो गैसेस होती है बहुत जल्दी कंडक्ट होके बहुत जल्दी ये एक डिफरेंट कलर की लाइट प्रोवाइड करती है। जैसे हीलियम है आपको पर्पल कलर की लाइट देगा, नियॉन है तो वो आपको इस तरह की रेडिश या ऑरेंज कलर की लाइट देगी, आर्गन है वो आपको ब्लू कलर की लाइट देगा, और क्रिप्टॉन है वो आपको ऐसा लाइट ब्लू कलर का लाइट देगा, स्काई ब्लू, और जीनॉन है ग्रीन कलर का लाइट देगा। तो ये अपने हर एक अलग अलग कलर की लाइट देती है। मतलब इन सारे बल्ब में यही यही गैसेस फिल करके इनकी लाइट जलाई गई है, तो इस इस कलर की देती हैं। ठीक है, तो इसका इस तरह से यूज़ बहुत ज़्यादा है। ओके, तो ये हो गई इनर्ट गैसेस। अब मॉलिक्यूल्स ऑफ Element, Element हमने पढ़ लिया कितने टाइप के होते हैं, नॉन मेटल होते हैं, मेटल होते हैं, मेटलॉइड होते हैं, इनर्ट गैसेस होती हैं। इनके अलावा इसमें एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, मतलब हर एक Element का एक सिंबल होता है रिप्रेजेंट करने के लिए, तो वो मॉलिक्यूल्स कैसे फॉर्म होता है ये हम हम देखते हैं। ठीक है, तो जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनका सबका मॉलिक्यूल अलग अलग होता है। ठीक है, वो सब सेम टाइप के एटम से मिलके बने होते हैं। जैसे कि ऑक्सीजन है तो दो वो दो ऑक्सीजन के एटम से मिलके बना है, हाइड्रोजन है दो हाइड्रोजन के एटम से मिलके बना है। ठीक है, तो इन लोगों का जो मिलने वाला जो सिस्टम होता है, यानी कि कितने एटम से मिल के बने हैं, इस नेचर को कहते हैं Atomicity. ठीक है, यानी कि Element, किसी भी Element में कितने एटम प्रेजेंट हैं उसको कहते हैं Atomicity. जैसे कि हीलियम में एक एटम प्रेजेंट है तो इसको कहेंगे मोनोएटॉमिक। ऑक्सीजन में, हाइड्रोजन में दो एटम प्रेजेंट है तो इसको हम कहेंगे डाई एटॉमिक। और ठीक, ओजोन में थ्री एटम प्रेजेंट हैं तो इसको हम कहेंगे ट्राई एटॉमिक। अगर थ्री एटम से ज़्यादा किसी में एटम प्रेजेंट है, जैसे कि फॉस्फोरस है और सल्फर है, सल्फर एस एट होता है, फॉस्फोरस एस पी फोर होता है, मतलब फोर एटम इसमें होते हैं और इसमें एट एटम प्रेजेंट होते हैं, तो इस तरह के मॉलिक्यूल को हम कहेंगे पॉलीएटॉमिक।
ठीक है। अच्छा, अब ये लोग जो है इतने इतने सारे एटम एक साथ मिल के क्यों फॉर्म होते हैं? इसलिए क्योंकि ये लोग अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकते। ऑक्सीजन को रहने के लिए कोई चाहिए और सल्फर को भी रहने के लिए कोई चाहिए, ठीक है। मतलब सारे एटम अकेले नहीं रह सकते, किसी ना किसी के साथ केमिकल बॉन्ड के साथ जुड़ के तभी वो सर्वाइव कर पाएंगे, ठीक है। तो मॉलिक्यूल जो Element का होता है वो Atomicity के अकॉर्डिंग ही बनता है। चलो अब compound क्या होता है, हम लोग एटम पढ़ चुके, Element पढ़ चुके हैं, अब compound क्या होता है? तो compound क्या है, प्योर सब्सटेंस है पहली बात। दूसरी चीज़, ये केमिकल कॉम्बिनेशन से टू Element या फिर टू एटम से मिलकर बना होता है, ठीक है, एक डेफिनेट प्रपोर्शन में बना होता है। मतलब कहने का, या तो दो एटम मिलेंगे तब कोई compound बनेगा, दो डिफरेंट एटम मिलेंगे, ठीक है, एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, दो डिफरेंट एटम मिलेंगे या टू डिफरेंट Element मिलेंगे और मैच एक केमिकल बॉन्डिंग बनाएंगे और एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में बनेंगे। मतलब डेफिनेट प्रोपोर्शन मतलब यहाँ पर जैसे एच टू ओ है तो यहाँ पर हाइड्रोजन के टू मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, ऑक्सीजन के वन मॉलिक्यूल, यानी कि यहाँ पर टू एस टू वन का रेशियो लग रहा है। तो दुनिया के किसी भी वाटर का ले लो आप, हर जगह का आपको H और ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो मिलेगा टू एस टू वन ही मिलेगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं जितने भी compound होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एटम के या डिफरेंट डिफरेंट Element से बने होते हैं, केमिकल कॉम्बिनेशन से बने होते हैं, ठीक है, और एक डेफिनेट प्रोपोर्शन से बने होते हैं, ठीक है। यानी कि आ, ये प्रमोशन लिखा हुआ है, ये प्रोपोर्शन होगा यहाँ पर, ठीक है, आप लोग कट कर देना इसको। तो एक डिफरेंट रेशियो से बने होते हैं हर एक compound, चाहे आप कार्बन डाइऑक्साइड देख लो, चाहे एच टू ओ देख लो, चाहे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड देख लो, जितने भी compound होंगे आपके वो सब में आपको एक ही फॉर्मूला मिलेगा, यानी एक ही रेशियो सब में मिलेंगे, ठीक है। तो ये हो गया compound. कैरेक्टरिस्टिक ऑफ compound, किसी भी compound का क्या कैरेक्टरिस्टिक नेचर होता है, तो सबसे पहली बात डिफरेंट Element हो और डिफरेंट एटम, इन सब के फिक्स प्रोपोर्शन से बनते हैं ये, ठीक है, ये पहली बात। और इन ये जो है compound जब फॉर्म होते हैं, ठीक, किसी भी केमिकल रिएक्शन से फॉर्म होते हैं, ठीक है, यानी एलिमेंट्स टू एलिमेंट्स के बीच एक केमिकल रिएक्शन होगी, उसके बाद ही ये लोग फॉर्म होंगे। जैसे कि हाइड्रोजन है प्लस ऑक्सीजन मिलाया तो फिर एक केमिकल रिएक्शन दोनों के बीच हुई, उसके बाद एच टू ओ फॉर्म हुआ है, ठीक है। अब जब भी ये बनेंगे, जब भी कोई compound फॉर्म होता है, या तो एनर्जी यूज़ होती है मतलब एब्जॉर्ब होती है, या तो फिर एनर्जी इवॉल्व होती है, ठीक है, मतलब एनर्जी कहीं ना कहीं से डाउन होगी या बढ़ेगी। ठीक है, जैसे कि आप लोग देखो फोटोसिंथेसिस जब होती है तो फोटोसिंथेसिस में क्या बनता है, ग्लूकोज फॉर्म होता है जो कि एक compound है। अब फॉर्म होने में एनर्जी यूज़ होती है, वो लोग सनलाइट का यूज़ करते हैं, है ना। आप कोई चीज़ जलाते हो, कोई कागज़ जलाते हो तो वो क्या है, एक तरह का हाइड्रोकार्बन है, है उसको जब जलाओगे तो एक रिएक्शन होती है। ठीक है, कोई भी चीज़ आप जब उसको बर्न करते हो तो वो एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, यानी कार्बन, जो चीज़ आपने जलाई वो कार्बन हो गया, प्लस ऑक्सीजन मिलने के बाद क्या बनाते हैं, सी ओ टू फॉर्म करते हैं, यानी एक compound फॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी देखो बर्निंग प्रोसेस हो रही है और ढेर सारा आपको एनर्जी निकल के आ रहा है। ठीक है, बर्निंग प्रोसेस में बहुत सारी हीट रिलीज होती है, तो फिर ये compound फॉर्म होने में बहुत सारी एनर्जी निकलती है। तो एक जगह एनर्जी यूज़ हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, और एक जगह एनर्जी इवॉल्व हो रही है, बन रही है। ठीक है, तो अब इनका भी जो मेल्टिंग पॉइंट होता है और बॉइलिंग पॉइंट होता है बिल्कुल फिक्स होता है, compound का भी और Element का भी। और ठीक ये फिर से रिपीट हो गया है, तो बस इतनी ही कैरेक्टरिस्टिक नेचर है इनके। अब अब difference between element and compound, element और compound के बीच में क्या डिफरेंट है? जो Element होता है वो सेम काइंड के एटम से मिलके बना होता है, जबकि compound होता है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एटम या Element से मिलके बना होता है। ठीक है, तो पहला तो डिफरेंस यही हो गया। ठीक, Element जो है simplest type of pure substance है, जबकि compound बना होता है Element या फिर एटम से। ठीक है, तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। अब जितने भी Element होते हैं उनके पास ओन सेट ऑफ प्रॉपर्टी होती है, उतनी उनकी अपनी प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, मतलब उनका कैरेक्टरिस्टिक नेचर होता है। लेकिन compound जो होते हैं वो जब कंबाइन होते हैं तो कंबाइन होने के बाद जो उनका कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, मतलब जिन जिन से मिलकर वो बन रहा है, ठीक, कई सारे Element से मिलकर बन रहा है, तो Element के अपने जो प्रॉपर्टी होगी वो ख़त्म हो जाएगी, compound की एक नई प्रॉपर्टी आएगी। ठीक है, जैसे कि आप देखो एच टू ओ जब फॉर्म होता है तो हाइड्रोजन क्या है, आग जलाता है, ठीक है, यानी कि बम ब्लास्ट कर देता है, आग जलाने में हेल्प करता है। ऑक्सीजन भी आग जलाने जलाने में हेल्प करती है। ठीक है, तो तो क्या है, दोनों मिक्स होकर बना रहे हैं वाटर, वाटर क्या है, आग को बुझा देता है, तो एक नई प्रॉपर्टी निकल के आ जाती है compound बनने में। ठीक है, Element को आप ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हो, ठीक है, और सिंपलेस्ट फॉर्म में ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हो, लेकिन compound को आप केमिकल मेथड के थ्रू ब्रेक डाउन कर सकते हो। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंस हो गया इसमें। अब हम लोग बात करेंगे Mixture के बारे में।
तो Mixture क्या है? Substance that made by two or more type of substance any proportion, ठीक है, is called mixture. यानी कि कोई substance different different kind of substance से मिलकर बना होता है किसी भी रेशियो में, ठीक है। आप जैसे मैगी भी बना रहे हो ना, तो मैगी में कुछ थोड़ा नमक डाल रहे हो, थोड़ा मसाला डाल रहे हो, पानी डाल रहे हो, तो सारी चीज़ों का Mixture है। तो Mixture में आपका कोई रेशियो नहीं मैटर करता है। आप नमक ज़्यादा खाते हो तो नमक ज़्यादा डाल दो, नमक कम खाते हो तो नमक कम डाल दो, मसाला ज़्यादा यूज़ करते हो तो वो डाल दो, अदर कोई चीज़ यूज़ करते हो तो वो भी डाल दो, है ना। तो Mixture में कोई फिक्स रेशियो, फिक्स प्रोपोर्शन नहीं होता है, वो लोग आप लोग अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो, ठीक है। तो Mixture, मिल्क भी एक Mixture है, soil, tea, lemonade, sugar solution, ये सारा कुछ एक Mixture है। नमकीन जो आप लोग खाते हो वो भी Mixture है, ठीक है। तो Mixture कोई अदर वर्ड नहीं है, Mixture वही है जो आप लोग जानते हो, किसी चीज़ को मिक्स करना, ठीक। दो कलर्स हैं, आपने मैच मिक्स कर लिए, वो भी एक तरह का Mixture हो गया, ठीक है। अब Mixture जो होते हैं इनका क्या नेचर होता है, क्या कैरेक्टरिस्टिक नेचर होता है? तो जब ये लोग फॉर्म होते हैं तो टू या मोर देन टू सब्सटेंस से फॉर्म होते हैं, मिलकर एक साथ मिलकर फॉर्म होते हैं, बट मिलने के साथ साथ इनमें कोई केमिकल कॉम्बिनेशन नहीं होता है, ठीक है। मतलब मिल तो जाते हैं एक साथ, लेकिन उसमें कोई केमिकल कॉम्बिनेशन चेंज नहीं आता है, ठीक। ये हेट्रोजेनस भी हो सकते हैं, होमोजेनस भी हो सकते हैं। होमो मतलब कि इवेनली डिजॉल्व हो सकते हैं और हेट्रो मतलब कि अलग अलग सारे पार्टिकल दिख सकते हैं, ठीक है। अब component of mixture no fix proportion, ये हमने बता दिया आपको पहले भी कि जो भी कंपोनेंट्स होते हैं उसमें मिक्स होते हैं। जैसे आपने मैगी बनाई तो जितनी भी चीज़ें डाल रहे हो एक फिक्स प्रोपोर्शन में नहीं डालोगे, आपको ज़्यादा जो चीज़ पसंद है वो ज़्यादा डालोगे, जो कम पसंद है वो कम डालोगे, ठीक है। तो कोई फिक्स प्रोपोर्शन नहीं होता किसी भी सब्सटेंस का, और कोई स्पेसिफिक, ये भी चीज़ आपकी दोबारा रिपीट कर गई है, ठीक है। तो कोई स्पेसिफिक इसका फॉर्मूला भी नहीं होता है और इनको सेपरेट कर सकते हो आप फिजिकल मेथड से, ठीक है। और किसी भी Mixture को फॉर्म होने में ना तो एनर्जी ऑब्जर्व एब्जॉर्ब होती है ना ही इवॉल्व होती है, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि एनर्जी एब्जॉर्ब हो, जैसे कि compound बनने में हो रही थी एनर्जी या तो एब्जॉर्ब हो रही थी या इवॉल्व हो रही थी, लेकिन कम जब Mixture तैयार होता है तो Mixture में ज़रूरी नहीं है आप एनर्जी उसमें यूज़ करो या फिर एनर्जी उससे इवॉल्व हो, ठीक है। तो ये कुछ नेचर होते हैं Mixture के। Kind of mixture, two type के Mixture होते हैं, एक होता है होमोजेनस Mixture, दूसरा होता है हेट्रोजेनस Mixture. होमोजेनस Mixture का मतलब है कि Mixture जो बन के आए वो इतना फाइन बन के आए कि उसमें सारे पार्टिकल अच्छे से मिक्स हो और हमको दिखाई ना दें, ठीक है, हम खुली आंखों से नहीं देख सकते। तो ये होता है होमोजेनस Mixture. जितने भी पार्टिकल हैं वो सब इवनली हर जगह फैले हुए हैं, तो इस तरह के Mixture को हम कहते हैं होमोजेनस Mixture. ठीक है, और जब पार्टिकल आपको दिखाई दे जाए, मतलब कि कुछ पार्टिकल आपको इधर दिखाई दे रहे हैं, कुछ ये वाले इधर दिखाई दे रहे हैं, कुछ ब्लू पार्टिकल इधर दिखाई दे रहे हैं, तो सब पार्टिकल आपको अलग अलग सेपरेट दिखाई दे जाएँ, तो इस तरह के Mixture को हम कहते हैं हेट्रोजेनस Mixture. ठीक है, चलो इनको दे-, देखते हैं। होमोजेनस Mixture और हेट्रोजेनस को हम एग्जाम्पल से देखते हैं। अब हेट्रोजेनस Mixture को पहले देखते हैं। ठीक है, आपने वाटर लिया, वाटर में थोड़ी सैंड डाल दी, यानी कि बालू डाल दिया, तो आप बताओ उसको चाहे जितना मिक्स करो, मिक्स करने के बाद भी आपको सैंड के पार्टिकल वाटर में घूमते हुए नज़र आ जाएंगे। ठीक है, तो जब घूमते हुए सारे पार्टिकल नज़र आ रहे हैं, या फिर आप थोड़ी देर उसको रखोगे तो सेटल डाउन हो जाएंगे नीचे। ठीक है, तो इस तरह से जब कोई Mixture बनता है तो उसको कहते हैं हेट्रोजेनस Mixture. ठीक है, तो कोई भी हो सकता है, सैंड और वाटर का बना लो आप, और क्ले और वाटर का फॉर्म कर सकते हो। तो कुछ पार्टिकल ऊपर के होंगे, दूसरे होंगे, कुछ पार्टिकल दूसरे होंगे, तो सब अलग-अलग दिखेंगे आपको, इवनली डिजॉल्व नहीं दिखेंगे। तो इस तरह के Mixture को हम कहते हैं हेट्रोजेनस Mixture. ठीक, अब होमोजेनस Mixture किसे कहते हैं? अब आपने क्या किया, वाटर एक ग्लास ले लिया, उसमें शुगर डाल दी, ठीक है, और उसको अच्छे से मिक्स कर दिया। तो बताओ आपको शुगर के पार्टिकल उसमें डिजॉल्व इधर उधर घूमते हुए दिखाई देंगे? नहीं दिखाई देंगे। तो इस तरह के Mixture को हम कहते हैं होमोजेनस Mixture. ठीक है, जब उसमें पार्टिकल आपको कोई भी अलग-अलग टहलते हुए ना दिखाई दे, सारे पार्टिकल इवनली अच्छे से डिजॉल्व हो जाए उसमें, तो उसको कहते हैं होमोजेनस Mixture. अब compound और Mixture में डिफरेंस क्या होता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि क्या डिफरेंस होता है। देखो, compound प्योर सब्सटेंस होता है, जबकि Mixture इम्प्योर सब्सटेंस होता है। ठीक है, compound हमेशा आपको होमोजेनस दिखाई देगा। ठीक है, इवनली मतलब जब भी कोई compound होगा आपको एकदम होमोजेनस नेचर का दिखाई देगा, लेकिन Mixture आपका होमोजेनस भी हो सकता है, हेट्रोजेनस भी सॉल्यूशन दिख सकता है आपको, कोई भी Mixture है ना। जैसे कि आप, अ, सैंड और वाटर का Mixture ले लो तो हेट्रोजेनस हो गया, और वाटर और शुगर का Mixture ले लो तो होमोजेनस दिख रहा है, उसमें अलग-अलग पार्टिकल ही नहीं दिख रहे हैं। लेकिन compound में आपको सेम टाइप के पार्टिकल ही दिखेंगे। ठीक है, तो वो हो गया compound, होमोजेनस ही बन के आता है इसमें। अब कोई भी compound जब फॉर्म होता है तो वो केमिकल बॉन्डिंग बीच में रखता है, एक केमिकल कॉम्बिनेशन रखता है। ठीक है, लेकिन Mixture में ऐसी कोई रिएक्शन केमिकल वाली नहीं होती है, सारे चीज़ें प्रेजेंट होंगी उसके अंदर, सब मिक्स होगा, लेकिन वो केमिकली चेंज नहीं होंगी। ठीक है, अब जो भी compound फॉर्म होगा उसमें एनर्जी का चेंज आता है, या तो एनर्जी ऑब्जर्व एब्जॉर्ब होती है या तो फिर एनर्जी इवॉल्व होती है। ठीक, या तो वो ठंडा हो जाएगा या तो वो गर्म हो जाएगा। ठीक है, या फिर फॉर्मेशन में ही उसके एनर्जी ज़रूरत पड़ेगी। ठीक, लेकिन Mixture में एनर्जी का कोई चेंज देखने को नहीं मिलता है, ना तो वो एनर्जी लेते हैं ना देते हैं।
ठीक है। अब compound का स्पेसिफिक प्रोपोर्शन में जुड़ना होता है, मतलब कोई भी compound फॉर्म होता है, जैसे एच टू ओ फॉर्म हुआ तो एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में ये लोग जुड़ते हैं, मतलब हाइड्रोजन के टू मॉलिक्यूल आएंगे और ऑक्सीजन का वन मॉलिक्यूल, तभी ये दोनों जुड़ेंगे, ठीक है। तो एक सेट ऑफ प्रोपोर्शन, मतलब एक स्पेसिफिक प्रोपोर्शन में जुड़ते हैं। लेकिन Mixture में आपको हम पहले ही बता चुके हैं, आपको जितना जो चीज़ ज़रूरत हो वो मिक्स करते हो, कोई डेफिनेट कोई फिक्स प्रोपोर्शन नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आप किसी भी compound को केमिकल प्रोसेस के थ्रू सेपरेट कर सकते हो, बट Mixture को आप फिजिकल, सिंपल फिजिकल प्रोसेस से ही आप सेपरेट कर सकते हो, ठीक है। Compound को आप फिजिकल प्रोसेस से सेपरेट नहीं कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि एच टू ओ है तो एच टू ओ को आप फिजिकल प्रोसेस, यानी आप लोग मान लो हीट देगा केवल, आ, खाली सोचो कि उसको बॉयल कर करके हम H को अलग कर लेंगे, हाइड्रोजन को अलग कर लेंगे, ऑक्सीजन को अलग कर लेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। पूरा वाटर उड़ जाएगा, सारे मॉलिक्यूल उसके फ्री होके गैसेस स्टेज में पहुंच जाएंगे, बट आपका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग नहीं होगा। जब आप उसमें केमिकल प्रोसेस अप्लाई करोगे तभी जाके वो सेपरेट होंगे, ठीक है। तो ये हो गया डिफरेंस इन दोनों के बीच। अब देखो type of mixture on the basis of state of compound, compound, मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Mixture होते हैं अलग अलग स्टेट में, ठीक है। जैसे कि सॉलिड सॉलिड मिलाओगे तो भी कुछ Mixture तैयार होगा, हो सकता है होमोजेनस भी बन जाएगा और हेट्रोजेनस भी बन जाएगा। सॉलिड और लिक्विड मिलाओगे तो आपको होमोजेनस के भी कुछ एग्जाम्पल मिल जाएंगे, हेट्रोजेनस के भी एग्जाम्पल मिल जाएंगे। लिक्विड और लिक्विड मिलाओगे तो भी आपको होमोजेनस का एग्जाम्पल मिलेगा, हेट्रोजेनस का मिलेगा। लिक्विड और गैस को मिलाओगे तो होमोजेनस हेट्रोजेनस दोनों के एग्जाम्पल मिलेंगे। गैस और गैस को मिलाओगे तो भी आपको अलग अलग एग्जाम्पल मिल सकते हैं। जैसे कि आपने सॉलिड और सॉलिड को मिलाया तो बना लिया एलॉय। एलॉय क्या होता है, एक दो तीन मेटल का Mixture होता है, तो वो होमोजेनस दिखाई देता है हमको, सारे मेटल के अलग अलग पार्टिकल उसमें नहीं नजर आएंगे। वो पिघलने के बाद जब मिक्स होंगे तो वो सिर्फ एक मेटल दिखाई देगा, ठीक है, उसको हम एलॉय कहते हैं। हेट्रोजेनस, जब आप शुगर है, साल्ट है, सैंड है, सबको वाटर में मिक्स कर दोगे तो क्या होगा, वो हेट्रोजेनस सॉल्यूशन दिखाई देगा आपका, ठीक है। या फिर आप सॉलिड फॉर्म में मिक्स कर दो, वाटर मत लो, यहाँ पर लिक्विड नहीं लिखा है, तो आप जैसे सॉल्ट है, शुगर है, सबको मिक्स कर दोगे तो सारे जितने भी पार्टिकल आपको सबको अलग अलग दिखाई देंगे ना, तो इसलिए हो गया हेट्रोजेनस का Mixture, ठीक। अब सॉलिड और लिक्विड का Mixture, शुगर और वाटर को मिलाओगे तो होमोजेनस बन जाएगा, सैंड और वाटर को मिलाओगे तो हेट्रोजेनस बन जाएगा। शुगर एक शुगर और सैंड दोनों हो गए सॉलिड, वाटर क्या है, लिक्विड हो गया। अगर लिक्विड लिक्विड का देखा जाए तो आप एल्कोहल, यानी कि आप ऐसा करो, विनेगर आता है, वाइट विनेगर को वाटर के साथ मिक्स कर दो, होमोजेनस सॉल्यूशन बन जाएगा। हेट्रोजेनस में ऑयल और वाटर को मिक्स कर दो, हेट्रोजेनस सॉल्यूशन बन जाएगा, है ना। लिक्विड और गैस का एग्जाम्पल देखो तो लिक्विड, एक चीज़ लिक्विड होनी चाहिए, एक चीज़ गैस होनी चाहिए। तो लिक्विड में क्या, वाटर को ले लिया और अमोनिया गैस को उसमें मिक्स कर दिया, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस को मिक्स कर दिया, ठीक, बन गया आपका कोल्ड ड्रिंक। तो ये भी एक तरह का क्या है, होमोजेनस Mixture है, है ना। वाटर में सी ओ टू गैस को मिक्स किया जाता है तब वो बनती है कोल्ड ड्रिंक, ठीक है, उसमें शुगर उगर मिक्स करके, तो वो कैसा दिखता है आपको, होमोजेनस दिखता है, उसमें कोई आपको पार्टिकल अलग से नज़र नहीं आता है, ठीक। आप सोप का लेदर ले लो, मतलब सोप का जो फेना आता है वो क्या है, एक हेट्रोजेनस Mixture है, उसमें आपको गैसेस के बबल भी मिलेंगे, आपको गैस के, और वाटर भी मिलेगा, ठीक। गैस और गैस का देखो तो एयर क्या है हमारी, एक होमोजेनस Mixture है, ठीक है। और हेट्रोजेनस Mixture जो पूरा मिक्सबल होगा, उसमें डस्ट पार्टिकल भी दिखाई दे जाए तो वो हेट्रोजेनस Mixture हो गया। तो ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में आपको होमोजेनस के भी Mixture मिलेंगे और हेट्रोजेनस के भी Mixture मिलेंगे। अब ये सारे जो Mixture बनाए गए हैं इनकी separation की भी ज़रूरत पड़ती है, तो ये separation का प्रोसेस हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। ओके, आज के लिए इतना ही, thank you.